हेलो गाइज, आप लोग को इस वीडियो में आज सिखाने वाला हूं कि UGC NET दिसंबर 2021 और जून 2022 का ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म किस तरह से अप्लाई करना है, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो आप लोग को मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि किस तरह से मोबाइल फ़ोन से अप्लाई किया जाता है UGC NET का एप्लीकेशन फॉर्म। तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप लोग को समझ में आ जाए कि किस तरह से अप्लाई करना होता है। तो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन विकास, और जो लोग भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा करके रखें। UGC NET का फॉर्म अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को गूगल का सर्च बार खोलना है और यहाँ पर सर्च करना है UGC NET लिख करके। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ UGC NET. तो यहाँ पर स्पेस दे दीजिएगा। स्पेस देने के बाद देखिए यहाँ पर मैं सर्च कर दिया हूँ। सर्च करने के बाद देखिए इस तरह का पेज खुल करके आएगा। तो ऊपर में ही देखिए क्या लिखा हुआ आ रहा है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन नेट यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। तो इसी में आप लोगों को टच करना है पहला लिंक में ही। तो इसी में टच करने के बाद देखिए अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आता है, जो कि ये यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन नेट का यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट है ये, ठीक है। तो इसी में आप लोगों को नीचे आना है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है कैंडिडेट एक्टिविटी, तो इसी के नीचे देखिए लिखा गया है registration of online application form for UGC NET December 2021 and June 2022 merge cycle. तो इसी में आप लोगों को टच करना है। उससे पहले आप लोगों को यहाँ पर से डेस्कटॉप साइट अपने मोबाइल फ़ोन को कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर डेस्कटॉप साइट सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं डेस्कटॉप साइट कर लिया हूँ। तो इसी में नीचे आना है, तो जो कि यहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा है आप लोगों को, तो इसी में आप लोगों को टच कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे टच कर देता हूँ। तो इसमें टच करने के बाद कुछ इस तरह का आता है, जो कि यहाँ पे बोलता है you are being redirect to an external website में। तो यहाँ पर आप लोगों को एक्सटर्नल वेबसाइट में ले जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को ओके कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर ओके कर दिया हूँ। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह का पॉपअप आता है। तो यहाँ पे लिखिए पॉपअप ब्लॉक लिखा हुआ है। तो यहाँ पर ऑलवेज शो पे आप लोगों को टच कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर ऑलवेज शो पे टच कर दिया हूँ। टच करने के बाद देखिए आप लोगों के सामने पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा। तो यहाँ पर भी आप लोगों को एक बार फिर से डेस्कटॉप साइट अपने मोबाइल फ़ोन को कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर डेस्कटॉप साइट से मोबाइल हट गया है। तो देखिए यहाँ पर मैं इसको डेस्कटॉप साइट फिर से कर देता हूँ। तो यहाँ पर टच करता हूँ, उसके बाद यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप साइट हट चुका था, तो इसको मैं फिर से कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को दो बार डेस्कटॉप साइट कर लेना है, जो कि आप लोग देखें किस तरह से करना होता है। फिर देखिए यहाँ पे जिस तरह से डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप में खुल करके आता है, उसी तरह का यहाँ पे मोबाइल में भी खुल करके आ गया है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे आप लोगों को न्यू रजिस्ट्रेशन करना है। तो देखिए यहाँ पर तीन स्टेप में आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट होगा। तो यहाँ पर लिखा गया है पहला जो स्टेप है वो अप्लाई फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को टच करके न्यू रजिस्ट्रेशन पे टच करके आप लोगों को अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। और दूसरा जो है फो फिल ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, जो कि आपको भरना होगा। और जो तीसरा जो स्टेप है वो है पे एग्जामिनेशन फी, जो कि आप लोगों को सबसे लास्ट में पेमेंट करना होगा। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को न्यू रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं, वे लोग यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डालकर यहाँ पे जो नीचे में सिक्योरिटी पिन जो दिया गया है उसको यहाँ पर डाल करके यहाँ पे साइन इन कर सकते हैं। और जो लोग नहीं किए हैं कभी भी रजिस्ट्रेशन, तो वो लोग यहाँ पर से करेंगे। और एक चीज़ ध्यान रखें, जो लोग पहले भी अप्लाई किए थे होंगे में तो वो लोग यहाँ पे लॉगिन नहीं कीजिएगा, वो लोग फिर से रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करना होगा आप लोगों को। तो यहाँ पर आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना होता है। चलिए यहाँ पे मैं न्यू रजिस्ट्रेशन पे टच कर दिया हूँ। टच करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आता है। तो यहाँ पर देखिए आप लोग को मैं बताया था कि तीन स्टेप में यहाँ पे कंप्लीट होने वाला है, रजिस्ट्रेशन, एप्लीकेशन फॉर्म और फी पेमेंट। तो यहाँ पर देखिए कुछ आप लोग के लिए यहाँ पे बुलेटिन दिया गया है, आप अगर आप लोग डाउनलोड करके पढ़ना चाहें, इन्फॉर्मेशन लेना चाहें तो आप लोग पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे कुछ जानकारी भी दी गई है कि किसके लिए कितना फीस लगने वाला है, यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और उसके साथ ही नीचे में स्टेप बाय स्टेप आप लोग को बताया गया है कि किस तरह से फॉर्म को अप्लाई करना है। और यहाँ पे आपका जो फोटो एंड सिग्नेचर है उसका साइज भी बताई गई है कि कितना होना चाहिए और एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर किस तरह से आप लोग पेमेंट करेंगे वो सारा चीज़ इंस्ट्रक्शन दिया गया है। आप लोग किस तरह से पासवर्ड बनाएंगे वो भी यहाँ पे जानकारी दी गई है। तो एक बार अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो नीचे यहाँ पर देखिए एक चेकबॉक्स दिख रहा होगा, इसी में आप लोगों को टिक लगाना है। टिक लगाने के बाद देखिए यहाँ पर ये हाईलाइट हो गया है, क्लिक here to proceed, तो इसी में आप लोगों को टच करना है। तो यहाँ पर मैं टच कर दिया हूँ। उसके बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आता है, जो कि ये पर्सनल डिटेल रजिस्ट्रेशन का ये पेज है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे कैंडिडेट नेम, तो यहाँ पर आप लोगों को कैंडिडेट नेम लिख देना है, जैसे कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ VIKASS, तो इस तरह करके आप लोग को लिख लेना है। उसी तरह देखिए यहाँ पर नीचे में फादर नेम, फिर देखिए मदर नेम डालना है। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, जिसमें कि डे आप लोग को सबसे पहले सेलेक्ट करना होता है। तो चलिए मैं यहाँ पर डे सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर फिर आप लोगों को मंथ सेलेक्ट करना होता है, फिर यहाँ पे आप लोगों को ईयर सेलेक्ट करना है। फिर देखिए यहाँ पर आप लोग को नीचे में पूछा जा रहा है कि जेंडर, तो आपका जेंडर जो भी है आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा, मेल फीमेल जो भी है आपका। तो यहाँ पर देखिए मेरा मेल है तो मैं मेल सेलेक्ट कर लिया हूँ। फिर देखिए आइडेंटिटी टाइप, तो यहाँ पर आप लोगों को देखिए कुछ आइडेंटिटी टाइप पहले से दिया गया है, जिसका लिस्ट आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, जैसे कि PAN card, passport, voter ID, ration card with photograph होना चाहिए। और यहाँ पर देखिए बैंक पासबुक भी चलेगा विथ फोटोग्राफ वाला, और या फिर ये भी नहीं तो ड्राइविंग लाइसेंस या फिर कुछ भी इसमें से डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप लोग यहाँ पर देखिए any other valid government identity with photograph, तो आप लोग इसी में सेलेक्ट करके अपना जो आधार कार्ड है वो आप लोग दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैं पैन कार्ड देना चाहूँगा, तो यहाँ पर मैं पैन कार्ड सेलेक्ट कर लिया हूँ। सेलेक्ट करने के बाद देखिए कुछ लोडिंग ले रहा था और नीचे में देखिए लिखा गया है इंटर पैन कार्ड, तो यहाँ पर आप लोगों को पैन कार्ड का नंबर जो होता है उसको इंटर कर देना है। फिर देखिए नीचे में कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पर लिखा है प्रीमिसेस नंबर या फिर नेम, तो यहाँ पर आपका जो ही परिसर नंबर हो गया या फिर घर नंबर आप लोग डाल सकते हैं, या फिर परिसर का नाम भी लिख सकते हैं, या फिर अपने टोला या फिर घर का नाम कोई रखते हैं तो वो भी आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पर सब लोकेलिटी यहाँ पर अगर आप लोग देना चाहे तो दे सकते हैं, नहीं देना चाहे तो नहीं भी दीजिएगा तो चलेगा, क्योंकि ये ऑप्शनल में है। फिर देखिए यहाँ पर लोकेलिटी आपका देना होगा। फिर देखिए यहाँ पर कंट्री सेलेक्ट करना होता है, तो चलिए मैं यहाँ पर टच कर देता हूँ और यहाँ पे देखिए इंडिया सिर्फ आ रहा है, आप लोग को देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर चलिए मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ, कुछ लोडिंग लेता है। फिर देखिए यहाँ पर नीचे में स्टेट एंड यूटी सेलेक्ट करने के लिए देता है, तो यहाँ पर आप लोगों को टच करके सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पर देखिए सेलेक्ट कर लेता हूँ कुछ।
स्टेट जो भी मेरा है, तो यहाँ पर अगर आपका स्टेट नहीं मिल रहा है तो एक बार ऐसे करके लिख लीजिएगा। तो यहाँ पर जैसे कि मेरा झारखंड आ चुका है, यहाँ पर लोडिंग लिया और यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है। फिर देखिए आप लोग को डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होता है तो डिस्ट्रिक्ट में टच कीजिएगा और यहाँ पे आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा वो आप लिखिएगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे शो करने लगेगा। फिर देखिए नीचे में पिन कोड मांगा जा रहा है तो आपका जो भी पिन कोड होगा यहाँ पर लिख लीजिएगा। फिर देखिए ईमेल आईडी आप लोग को डालना है। फिर देखिए यहाँ पे कंफर्म ईमेल आईडी, फिर देखिए यहाँ पर मोबाइल नंबर आप लोगों को लिखना है। फिर देखिए यहाँ पर कंफर्म मोबाइल नंबर लिख देना है। उसके बाद देखिए अगर आपके पास कोई अल्टरनेट नंबर है तो आप लोग दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है कि अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर, ये ऑप्शनल है, अगर देना चाहे तो दें और नहीं देना चाहे तो नहीं भी दे सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पर परमानेंट एड्रेस का है, तो यहाँ पर देखिए अगर आपका कॉन्टैक्ट डिटेल और परमानेंट एड्रेस अलग अलग है तो आप लोग अलग अलग भर सकते हैं। अगर दोनों चीज़ सेम है तो आप लोग यहाँ पर टिक लगाइएगा, तो आपका जो personal detail and contact detail है वो सेम सेम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो पर्सनल डिटेल का जो ऑप्शन आता है वो हट जाएगा। फिर देखिए नीचे में चूज पासवर्ड दिया गया है, तो आप लोगों को यहाँ पे पासवर्ड एक क्रिएट कर लेना है। तो पासवर्ड कैसा क्रिएट करना है ये भी मैं बता देता हूँ, जिसमें कि एक कैपिटल होना चाहिए, जैसे कि अनुज में लिख देता हूँ ए एन यू जी, ठीक है, जैसे कि ए कैपिटल हो गया और बाकी स्मॉल लेटर हो गया। उसके साथ में कोई भी एक नंबर होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर जैसे कि एट द रेट हो गया या फिर स्टार या फिर हैश डाल सकते हैं। तो इस तरह करके आप लोग पासवर्ड बना लीजिएगा, जिसमें कि ऊपर वाला और नीचे वाला में कंफर्म कर लीजिएगा। और यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन, तो सिक्योरिटी क्वेश्चन देखिए आप लोग के लिए पहले से बना के रखा गया है, जैसे कि which is the website you already visit, या फिर देखिए what is the name of your first school, या फिर what is your never fit name. तो इस तरह करके देख सकते हैं आप लोग क्वेश्चन बनाई गई है। तो ये जो आप लोग कोई भी एक आपका सूटेबल जो भी होगा आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ what is the name of your first school, तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे आपका जो भी फर्स्ट स्कूल या फिर आपका जो भी क्वेश्चन आप सेलेक्ट करेंगे उसका आंसर लिख देना है। इसका यही कारण है यहाँ पर लिखने का कि जो अगर कभी भी आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो फॉरगेट पासवर्ड कीजिएगा, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, इसका सही जवाब दीजिएगा तो आपका जो पासवर्ड है वो रिकवर होगा और आपका जो प्रोफाइल है वो रिकवर हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ पे सिक्योरिटी पिन बोला जा रहा है, तो यहाँ पे सिक्योरिटी पिन जो यहाँ पे नीचे में दिया गया है इसको लिख लीजिएगा यहाँ पर और सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का पॉपअप मैसेज आएगा। देखिए क्या लिखा हुआ है, please review the following information carefully. तो यहाँ पर आप लोग एक बार चेक कर लेना है, अगर गलत है तो आप लोग एडिट कर लीजिएगा, ठीक है। ये रिव्यू वाला पेज है तो यहाँ पर कट कर लीजिएगा। कट करने के बाद देखिए एक बार सही है आपका डिटेल या नहीं, एक बार ज़रूर चेक कर लेना है आप लोगों को। तो देखिए यहाँ पर आपका नाम, आपका फादर नेम, आपका mother name, date of birth, इस तरह करके सारा चीज़ आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा। अगर सारा चीज़ आप लोगों का सही है तो देखिए आप लोगों को नीचे आना है। तो देखिए यहाँ पर चेकबॉक्स दिख रहा होगा आप लोगों को, जैसे कि my name, तो यहाँ पर आपका नाम सही है तो आपको टिक लगा लेना है इसमें। डेट ऑफ बर्थ अगर अगर आपका सही है तो आप लोगों को डेट ऑफ बर्थ में टिक लगा देना है। फिर फादर नेम में, फिर उसी तरह मदर नेम में, फिर उसी तरह जेंडर में, फिर उसी तरह एड्रेस में, फिर उसी तरह मोबाइल नंबर, फिर उसी तरह ईमेल आईडी में लगा लेना है। सभी में लगाने के बाद देखिए आप लोगों को क्या करना है, नीचे में और एक चेक बॉक्स दिख रहा होगा I agree का, तो इसी में आप लोगों को टिक लगा लेना है। टिक लगाने के बाद देखिए राइट साइड में आप लोगों को दिख रहा है सबमिट एंड सेंड ओटीपी, ठीक है। तो इसी में आप लोगों को टच करना है। अगर आप लोग का एप्लीकेशन में कहीं पे गलती है, ठीक है, अगर आप लोग कहीं पे भरने में गलती किए हैं तो आप लोगों को लेफ्ट साइड में दिख रहा होगा एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म, तो इसी को आप लोगों को टच कर लेना है। तो सारा चीज़ मेरा सही, तो चलिए मैं यहाँ पे सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे टच करता हूँ। फिर देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि do you wish to submit registration form and get OTP, तो यहाँ पर आप लोगों को यस कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर यस कर दिया हूँ। फिर देखिए मेरे मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पर डालना है। तो यहाँ पर मेरे मोबाइल नंबर में ओटीपी आ चुका है, जो कि मेरा यहाँ पर दिखा रहा है अट्ठाईस अंठानवे चौदह। तो इसी ओटीपी को यहाँ पर लिख देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अट्ठाईस अंठानवे चौदह। तो चलिए इसी तरह आप लोग भी लिख लीजिएगा। लिखने के बाद देखिए नीचे में लिखा गया है सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म, तो इसी में आप लोगों को टच कर देना है। तो जैसा कि मैं यहाँ पर टच कर दिया हूँ और यहाँ पर लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने के बाद देखिए आप लोग सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा। तो यहाँ पर आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में सेव करना चाहे तो कर सकते हैं। देखिए मेरा जो एप्लीकेशन फॉर्म है, जो कि रजिस्ट्रेशन मेरा हो चुका है, यहाँ पर मेरा मैसेज भी आ चुका है, आप लोग देख लिए होंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो फॉर्म है कुछ इस तरह का है, जो कि मेरा रजिस्ट्रेशन जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। अगला जो फॉर्म है वो एप्लीकेशन फॉर्म का है, जो कि इनकम्प्लीट दिखा रहा है, फिर फी पेमेंट करने का है। तो देखिए यहाँ पर नीचे में आप लोगों को देखने को मिलेगा एप्लीकेशन नंबर, जो कि मेरा आप लोग देख पा रहे होंगे, और ये एप्लीकेशन नंबर आपके मोबाइल नंबर पे और आपके ईमेल आईडी पे चला जाता है, जो कि आप जो ईमेल आईडी दी है उसमें। फिर देखिए नीचे में लिख रहा है कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म, तो इसी में आप लोगों को टच करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं टच कर दिया हूँ। टच करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आता है। देख पा रहे होंगे एप्लीकेशन स्टेटस में दिखा रहा है कॉन्टैक्ट डिटेल मेरा कंप्लीट है। उसी तरह देखिए पर्सनल डिटेल, यहाँ पे Aadhaar details, exam and exam centre, qualification detail, उसी तरह देखिए एडिशनल यहाँ पे डिटेल, और यहाँ पे देखिए documents upload and final submission यहाँ पे इनकम्प्लीट दिखा रहा है। तो ये सारा को कंप्लीट करने के लिए देखिए नीचे में लिखा गया है पर्सनल डिटेल, तो यहाँ पर मैं पर्सनल डिटेल पे टच कर देता हूँ। टच करने के बाद जो मेरा फॉर्म खुल करके आएगा पर्सनल डिटेल का खुल के आता है, तो यहाँ पर मुझे पर्सनल डिटेल भरना होगा। उसके बाद देखिए बाएं साइड में आप लोग देखिएगा तो आप लोग को यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म स्टेप दिया गया है, ठीक है। तो इसमें आप लोग अगर आप लोग भर रहे हैं पर्सनल डिटेल और यहाँ पे आधार डिटेल, और अगर आप लोग को लग रहा है कि पर्सनल डिटेल में गलत है तो आप लोग डायरेक्ट पर्सनल डिटेल में टच करके अपना पर्सनल डिटेल यहाँ पर सुधार सकते हैं। तो इस तरह करके आप लोग को, को भरना है और सुधारना है। तो चलिए मैं यहाँ पे पर्सनल डिटेल भर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए नेशनलिटी हम लोग को चूज करना होता है और बाकी जो ऊपर में आप लोग देख रहे होंगे जो कि रजिस्ट्रेशन के टाइम जो भरे थे वही दिखाता है। तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले नेशनलिटी सेलेक्ट करना होता है। तो यहाँ पर देखिए इंडियन आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना होगा, जो कि यहाँ पे ऑटोमेटिक सिर्फ एक सिंगल दिखाता है इंडियन केवल, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर कैटेगरी जो कि मेरा यहाँ पे एसटी है। फिर देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है कि यहाँ पे if you are a PWD, अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो, तो यहाँ पर आप लोगों को टच करके यस कर लेना है। अगर नहीं है, अगर यस कीजिएगा तो देखिए आप लोग को यहाँ पर डिटेल देना होगा पीडब्ल्यूडी का टाइप्स किस तरह का है। अगर नहीं कीजिएगा तो यहाँ पे कोई भी डिटेल आप लोग को देना नहीं होता है। तो मैं यहाँ पे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट नहीं हूँ तो यहाँ पर मैं नो कर दिया हूँ। फिर देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि आर यू डायबिटिक, तो यहाँ पर अगर आपको कोई भी डायबिटीज़ है तो आप लोग यहाँ पर टच करके यस कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा को कोई भी डायबिटीज़ नहीं है तो यहाँ पर मैं नो कर दिया। फिर देखिए यहाँ पे एनुअल इनकम पूछा जा रहा है, annual income of the parents and guardian का पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों को टच करके सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देखिए आपका जो भी सूटेबल है वो आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि अप टू यहाँ पे एक लाख, फिर एक लाख एक से लेकर के दो लाख के बीच, फिर दो लाख एक से लेकर के तीन लाख के बीच। तो इस तरह करके यहाँ पर आप लोग को करना है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा आपका जो भी सूटेबल होगा वो आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट वाला कर लेता हूं। तो चलिए यहाँ पर मैं फर्स्ट वाला कर लिया। उसके बाद देखिए अगला जो पूछ रहा है वो क्या पूछ रहा है कि do you belong to minority community, यानी कि क्या आपका जो समुदाय हो वो अल्पसंख्यक है। अगर आपका जो समुदाय हो वो अल्पसंख्यक में आता है या फिर आपका जो जाति हो अल्पसंख्यक में आता है तो यस कीजिएगा, नहीं तो नो। तो यहाँ पर मेरा जो जाति हो नहीं आता है तो मैं यहाँ पे नो कर दिया हूँ। फिर देखिए यहाँ पर subject name in post graduate exam, ठीक है, यानी कि आपका जो पीजी है उसमें कौन सा सब्जेक्ट था, तो यहाँ पर देखिए टच कीजिएगा तो यहाँ पर बहुत सारा सब्जेक्ट आप लोग को देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर मेरा ज्योग्राफी था तो यहाँ पर मैं लिख देता जी ई ओ, तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक आ चुका है और यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद देखिए आप लोगों से नीचे में पूछ रहा है कि सिक्योरिटी पिन, जो कि आप लोगों को दिख रहा होगा नीचे में दिया गया है सत्तर इकतालीस इक्यानवे, उसी को यहाँ पर लिख देना है। तो सिंपल यहाँ पर उतार लेना है, जैसे कि यहाँ पर मैं बताया सत्तर इकतालीस इक्यानवे, इतना लिखने के बाद देखिए आप लोग को दिख रहा होगा नीचे में सेव एंड नेक्स्ट, तो इसी को आप लोगों को टच कर देना है। फिर देखिए आप लोग के सामने कुछ इस तरह का आएगा, जो कि आप लोग का यहाँ पे कंफर्म पूछा जा रहा है कि are you sure you want to submit this section, तो यहाँ पर आप लोगों को यस कर देना है। यस करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का आएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, मैसेज यहाँ पर दिया जा रहा है security pin code did not match please enter again. तो यहाँ पर मेरा जो सिक्योरिटी पिन है वो गलत हो चुका है, तो इसको मैं कट कर लेता हूँ और यहाँ पे जो नया सिक्योरिटी पिन आया उसको यहाँ पर मैं उतार लेता हूँ, जैसे कि वाई जीरो पाँच सी सोलह है, तो इस पर मैं टच कर लेता हूँ। तो यहाँ पर लिखा क्या गया है कि वाई जीरो पाँच फिर देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है सी, यानी कि यहाँ पे बड़ा सी और यहाँ पे सोलह। तो इसी तरह आप लोगों को भी उतार लेना है और फिर से यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कर देता हूँ और यहाँ पर यस कर लेना है आप लोगों को। यस करने के बाद देखिए अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा। तो यहाँ पर पूछ रहा है मुझे क्या कि यहाँ पे आधार विवरण है, ठीक है, जो कि अगला प्रोसेस जो है आधार डिटेल का है। तो वही पूछ रहा है कि क्या आपके पास आधार नंबर है। तो यहाँ पर आप लोगों को टच करके यहाँ पे अगर आपके पास है तो यस करना है और नहीं है तो नो कर देना है। तो यहाँ पर मेरा आधार जो है मेरे पास है तो मैं यहाँ पे यस कर लेता हूँ और इसको मैं सबमिट कर देता हूँ। सबमिट करने के बाद देखिए यहाँ पर पूछ रहा है क्या कि are you sure you want to submit, तो यहाँ पर आप लोगों को ओके कर लेना है। तो यहाँ पर सबमिट हो चुका है मेरा जो आधार डिटेल जो मांगा था वो। तो यहाँ पर मेरा आधार था, मैं यस किया था और यहाँ पे सबमिट करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का आता है। तो यहाँ पर आप लोग को तीन ऑप्शन देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए तीनों का मतलब क्या आप लोगों को बताया गया है। तो देखिए मैं स्वेच्छा से अपना आधार नंबर साझा करने के लिए सहमत हूँ। अगर आप अपना आधार नंबर साझा करने के लिए सहमत हैं तो ऊपर वाला में टच कीजिए। तो यहाँ पर मैं स्वेच्छा से अपना आधार नंबर साझा करने के लिए सहमत हूँ, तो यहाँ पर मैं सबसे ऊपर वाला में टिक लगा लेता हूँ, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। लगाने के बाद देखिए नीचे में मेरे को यहाँ पे आधार नंबर डालने के लिए आ रहा है, तो इसमें मैं आधार नंबर लिख दूंगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक चेकबॉक्स दिख रहा होगा आप लोगों को, तो इसी में टिक लगाने के बाद सबमिट एंड नेक्स्ट कर देना है। सबमिट एंड नेक्स्ट को टच कीजिएगा तो आप लोगों के सामने देखिए पूछ रहा है कि are you sure you want to submit Aadhaar details, तो आप लोगों को यहाँ पे ओके कर लेना है। ओके करिएगा तो आप लोग के सामने देखिए लोडिंग होकर कुछ अगला पेज कुछ इस तरह का दिखेगा, जो कि यहाँ पे आपका एग्जाम एंड सेंटर डिटेल भरना होता है। तो अप्लाई फॉर लिखा हुआ है, देख पा रहे होंगे आप लोग। तो यहाँ पे आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आता है, एक असिस्टेंट प्रोफेसर का और एक जेआरएफ एंड असिस्टेंट प्रोफेसर। यानी कि आप जब नेट क्वालिफाई कीजिएगा तो यहाँ पर आप दो बन सकते हैं, एक तो जेआरएफ और असिस्टेंट प्रोफेसर या फिर आप असिस्टेंट प्रोफेसर। तो यहाँ पर मैं नीचे वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ जो कि दोनों है, जेआरएफ एंड असिस्टेंट प्रोफेसर। तो आप लोग भी यही कीजिएगा जो कि दोनों रहता है, ठीक है, जेआरएफ एंड असिस्टेंट प्रोफेसर। तो मैं नीचे वाला सेलेक्ट कर लिया हूँ। सेलेक्ट करने के बाद देखिए नीचे में पूछा जा रहा है सब्जेक्ट ऑप्टेड फॉर नेट, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा जो भी सब्जेक्ट है एमए में, तो वो मैं सेलेक्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मेरा जियो था तो जियोग्राफी, तो यहाँ पे मैं जियोग्राफी सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर देखिए यहाँ पर first choice for exam city, यानी कि यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को स्टेट सेलेक्ट करना होगा, फिर यहाँ पे एग्जाम सिटी सेलेक्ट करना होगा। इस तरह से आप लोगों को चार एग्जाम सिटी देना होगा। तो मैं फर्स्ट सिटी सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को स्टेट सेलेक्ट करना होता है, तो चलिए मैं यहाँ पर झारखंड सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद देखिए select exam city right side में दिख रहा होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर चलिए मैं यहाँ पे एग्जाम सिटी सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं रांची पहला देना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए आधा लिखा मैं रांची का स्पेलिंग, तो यहाँ पर आ चुका है, तो इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर देखिए उसी तरह से आप लोगों को second choice for exam city select करना होता है, तो इसी तरह का आप लोग यहाँ पे टच कीजिएगा और स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप लोग झारखंड में ही देना चाहते हैं चारों एग्जाम सिटी तो आप लोग झारखंड में ही दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं देखिए स्टेट में मैं चारों को यहाँ पे झारखंड डाल दिया हूँ। उसी तरह आप लोग बिहार, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, जहाँ से भी आप लोग बिलोंग करते हैं जिस भी स्टेट से, वो आप लोग दे सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा अगर आप लोग एक ही एग्जाम सिटी चारों में देना चाहें तो आप लोग नहीं दे सकते, ठीक है। आप लोगों को यहाँ पे स्टेट चारों में एक ही दे सकते हैं, बट यहाँ पे एग्जाम सिटी अलग अलग आप लोगों को देना होगा। जैसे कि यहाँ पर मैं पहला जो एग्जाम सिटी दिया था रांची, उसी तरह का मैं यहाँ पे दूसरा जो एग्जाम सिटी दे दूंगा वो है बोकारो। तो यहाँ पर मैं बोकारो का आधा स्पेलिंग लिखा तो आ गया, देखिए। तो इस तरह से आप लोगों को भी भर लेना है यहाँ पे चारों एग्जाम सिटी। उसके बाद देखिए नीचे में क्या पूछा जा रहा है कि फादर यहाँ पे या फिर गार्जियन का ऑक्यूपेशन यानी कि क्या पेशा है, तो यहाँ पर आप लोगों को टच करके सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप लोग बहुत सारा यहाँ पे दिया गया है। अगर इसमें से नहीं है तो आप लोग नीचे में देख पा रहे होंगे वेदर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एग्रीकल्चर देना चाहूँगा, तो मैं सबसे पहले वाला सेलेक्ट कर लिया, जो कि यहाँ पे देख पा रहे होंगे एग्रीकल्चर मेरा सेलेक्ट हो चुका है। उसके बाद फादर या फिर गार्जियन का क्वालिफिकेशन मांगा गया है, तो इसको भी आप लोग को टच करके सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि ई लिटरेट हो गया, मैट्रिकुलेट हो गया, ग्रेजुएट हो गया, फिर पोस्ट ग्रेजुएट या फिर डॉक्टरेट यहाँ पे, फिर अदर, ठीक है। तो अगर इसमें से आपका जो भी पेरेंट्स है, गार्जियन है, इसमें से नहीं है तो आप लोग अदर को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा ई लिटरेट है, तो अब चलिए मैं यहाँ पे ई लिटरेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे नीचे में पूछा जा रहा है कि मदर का, ठीक है, ऊपर में फादर का पूछा जा रहा था, अब मदर का पूछा जा रहा है, मदर मदर या फिर गार्जियन ऑक्यूपेशन पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना आप लोगों को। तो उसी तरह का यहाँ पर देख लीजिएगा आपका जो भी करती है आपका मदर, तो वो आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। जिससे कि अदर में यहाँ पे बहुत कोई हाउस वाइफ देना चाहेंगे तो नीचे में दिया गया है अदर में इंक्लूडिंग है हाउस वाइफ, तो इसी को मैं देना चाहूँगा। फिर देखिए यहाँ पर मदर एंड गार्जियन क्वालिफिकेशन पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर मैं ई लिटरेट दे दूंगा क्योंकि मेरा जो मदर है वो पढ़ी लिखी नहीं है। फिर देखिए यहाँ पर सिक्योरिटी पिन, जिसमें कि यहाँ पे नीचे में दिया गया है सिक्योरिटी पिन, उसी को यहाँ पे उतार लेना है और सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। तो यहाँ पर आप लोगों को यस कर लेना है, तो इसको यस मैं कर दिया हूँ। यस करने के बाद देखिए अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आता है, जो कि यहाँ पर एजुकेशन डिटेल होता है, ठीक है। एजुकेशन डिटेल भरना होता है, जो कि पोस्ट ग्रेजुएट का क्वालिफिकेशन डिटेल भरना है, जिससे कि यहाँ पे पास स्टेटस आप लोग को देना है। तो देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन आप लोग के सामने खुल करके आएगा, यहाँ पे एक तो पास आएगा और एक तो अपीयरिंग आएगा। तो यहाँ यहाँ पर अगर आप लोग पास पे सेलेक्ट कीजिएगा तो आपको सारा डिटेल यहाँ पे मार्क्स वुक्स भरना होगा। अगर आप लोग यहाँ पे अपीयरिंग भरिएगा तो यहाँ पर कोई भी मार्क्स वुक्स आप लोग को डालना नहीं होगा, ठीक है। तो जिसके पास पास मार्कशीट है, यानी कि जो जो लोग पास कर चुके हैं वो लोग पास पे सेलेक्ट कीजिएगा, और जो लोग अपीयरिंग यानी कि अभी भी पढ़ाई कर रहे हैं पीजी में, वो लोग यहाँ पे अपीयरिंग भरिएगा। तो मैं यहाँ पर अभी भी पढ़ाई कर रहा हूँ पीजी में, तो यहाँ पर मैं अपीयरिंग पे सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद देखिए मेरा जो पासिंग ईयर है 2022 में मैं पास हो जाऊँगा। तो यहाँ पर मेरा 2022 आ चुका है और यहाँ पर आप लोग देखिएगा 2023 और 2024 भी शो कर रहा है। तो आप लोग भर सकते हैं जिनका 2023 या फिर 2024 में कंप्लीट होगा वो लोग भी। फिर देखिए नीचे में पूछा जा रहा है कि कोर्स स्ट्रीम नेम, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा जैसे कि C A, master of law, यहाँ पर master of science, master of arts, तो इसी तरह का बहुत सारा दिया गया है। अगर आप लोग का यहाँ पे जो भी आप सब्जेक्ट पढ़ाई कर रहे हैं वो यहाँ पे शो नहीं करता है तो नीचे में अदर का ऑप्शन दिया गया है, तो अदर पे टच करके आप लोग भर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा जो है वो मास्टर ऑफ आर्ट्स है, तो यहाँ पर मैं मास्टर ऑफ आर्ट्स सेलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए, तो यहाँ पर मैं मास्टर ऑफ आर्ट्स सेलेक्ट कर लिया हूँ। फिर देखिए यहाँ पे पूछा जा रहा है कि वेदर इन फाइनल ईयर, तो यहाँ पर क्या आप फाइनल ईयर में हैं, तो यहाँ पर हैं तो यस कीजिएगा, नहीं तो नो कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रहा है कि फाइनल ईयर रिजल्ट अवेटेड, तो यहाँ पर देखिए वेदर इन फाइनल ईयर, तो यहाँ पर मैं इसको यस कर देता हूँ। फिर देखिए यहाँ पर क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन फ्रॉम, यानी कि आप किस कंट्री से क्वालिफाई किए हैं, तो इसको सेलेक्ट पे टच कीजिएगा तो आप लोगों के सामने दो ऑप्शन आएगा, एक इंडिया आएगा, एक आउटसाइड इंडिया। तो मैं यहाँ पे इंडिया से हूँ तो इंडिया में सेलेक्ट कर लिया हूँ। फिर देखिए क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट करना है, तो चलिए मैं यहाँ पे टच कर लिया हूँ और यहाँ पे मेरा जो भी स्टेट है वो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपका जो भी स्टेट होगा, आप जिस भी स्टेट से पीजी किए होंगे या फिर कर रहे होंगे वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी नेम, तो इसमें आप लोग टच कीजिएगा तो देखिएगा आपका यहाँ पे यूनिवर्सिटी शो करेगा। आपका जो भी यूनिवर्सिटी होगा, आप जिस भी यूनिवर्सिटी से पढ़ाई कर रहे होंगे पीजी या फिर कर लिए होंगे पास आउट, तो वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। बहुत सारा इंडिया का यूनिवर्सिटी का नेम यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पर जो मेरा यूनिवर्सिटी है वो अभी कुछ ही दिन हो रहा है, चार साल के लगभग हो रहा है, जो कि यहाँ पे यूजीसी नेट के लिस्ट में नहीं दिखाता है। तो यहाँ पर मैं अदर सेलेक्ट कर लेता हूँ और आपका दिखाता है तो आप लोगों को इसी में से सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो आप लोग को यहाँ पे खोजने में कुछ दिक्कत परेशानी आ सकती है, तो आप लोगों को एक एक करके देख लेना है। यहाँ पे आप लोग अल्फ़ाबेट के अनुसार भी देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे एस एस से स्टार्टिंग दिखा रहा है, उसके बाद यहाँ पे ए एम एम से स्टार्टिंग दिखा रहा है। तो इसी तरह का आप लोग खोज लीजिएगा आपका जो भी यूनिवर्सिटी होगा। तो यहाँ पर मेरा नहीं दिखाता है, इसीलिए मैं अदर कर दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि बोर्ड यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पर मेरे को यहाँ पे बोर्ड यूनिवर्सिटी डालने के लिए दिया जा रहा है, जो कि यहाँ पे मैं टाइपिंग करके लिखूंगा। तो अगर आप लोग का भी शो नहीं करता है यहाँ पर, तो आप लोग टाइपिंग करके लिख सकते हैं। जैसे कि मेरा D S P M U Ranchi पड़ता है यूनिवर्सिटी, जो कि यहाँ पे चार साल लगभग हो रहा है ये यूनिवर्सिटी बना हुआ, जो कि यहाँ पे यूजीसी नेट के लिस्ट में शो नहीं कर रहा है। तो मैं इस तरह का अप्लाई करूँगा। तो इस तरह का है। अगर जो लोग पास आउट किए होंगे पीजी, तो उन लोगों के लिए यहाँ पर रिजल्ट मोड भी सिलेक्ट करना होता है। और फिर और एक ऑप्शन आता है जो कि आपका रिजल्ट मोड में आपका कितना परसेंटेज या फिर आपका जो भी सीजीपीए, अगर आप लोग रिजल्ट मोड सेलेक्ट कीजिएगा तो आपका सीजीपीए कितना आया है वो भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग भर लीजिएगा, जो कि यहाँ पे मैं अपीयरिंग कर रहा हूँ, जिसके लिए यहाँ पे कोई भी मुझे रिजल्ट मोड सेलेक्ट करना नहीं हो रहा है, ना ही रिजल्ट देना हो रहा है। फिर देखिए नीचे में जो सिक्योरिटी पिन है उसको यहाँ पर उतार लेना है और सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर आप लोगों को फिर से यस कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर यस कर दिया हूँ। यस करने के बाद देखिए अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा, जो कि यहाँ पर देखिए कुछ एडिशनल डिटेल पूछ रहा है। जैसे कि यहाँ पर देखिए बोल रहा है कि एम फिल डिटेल्स, तो यहाँ पर वेदर एम फिल पास, अगर आप एम फिल पास किए हैं तो यहाँ पर आप लोग यस कीजिएगा, अगर नहीं किए हैं तो नहीं कीजिएगा। फिर देखिए यहाँ पर मैं नो कर देता हूँ क्योंकि मैं नहीं हूँ। फिर देखिए यहाँ पर पीएचडी डिटेल्स मांग रहा है, तो वेदर पीएचडी पास अगर आप लोग किए हैं तो यहाँ पर यस कीजिएगा, नहीं तो नो कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं नो कर देता हूँ। फिर स्पेशलाइजेशन इफ एनी अगर है तो ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर whether you possess research experience in the subject of PG degree, तो यहाँ पर अगर आपका पीजी डिग्री में कुछ एक्सपीरियंस है तो आप लोग यस कीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। फिर देखिए क्या पूछ रहा है कि whether you are an ex serviceman, यहाँ पर बोल रहा है कि क्या आप एक्स सर्विसमैन हैं, अगर हैं तो यस कीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं नो कर देता हूँ। फिर देखिए यहाँ पर कुछ सिक्योरिटी पिन यहाँ पर डालना है जो कि नीचे दिया गया है, उसी को यहाँ पर उतार देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया था सत्रह, फिर जीरो सिक्स, फिर देखिए यहाँ पर पी फोर लिखा गया है तो पी और फोर लिख दिया। लिखने के बाद देखिए नीचे में दिख रहा होगा आप लोगों को सेव एंड नेक्स्ट। तो चलिए मैं इसी में टच कर देता हूँ। यहाँ पर फिर से आ रहा है आर you sure, तो यहाँ पर यस कर देता हूँ। यस करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा। तो देखिए तो यहाँ पर अगला पेज जो है वो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का है, जो कि फ़ोटो अपलोड करने का है। तो देखिए यहाँ पर कुछ साइज भी बताई गई है फोटोग्राफ का, जो कि यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और इसका जो मिनिमम साइज होना चाहिए दस के बी होना चाहिए और मैक्सिमम साइज दो सौ के बी के बीच होना चाहिए। और यहाँ पर देखिए सिग्नेचर का भी जेपीजी फॉर्मेट में जो कि चार के बी से लेकर के मैक्सिमम तीस के बी के बीच होना चाहिए। और फोटोग्राफ अपलोड किस तरह से करना है देखिए आप लोग को दिखाता हूँ। यहाँ पर चूज फाइल दिख रहा होगा, इसी में आप लोगों को टच करना है। जैसे ही टच कीजिएगा आप लोग तो आपके यहाँ पर दिखाएगा कुछ इस तरह का। तो आपके प्रोफाइल फाइल मैनेजर में टच करना है, आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का आएगा। तो आपका जिस भी फाइल में आपका फोटो है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे ही आप लोग अपना फोटो को चूज करते हैं तो आप लोग के सामने अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आता है, जहां पर कि आप लोग अपना फ़ोटो को यहां पे पिक्सल के अनुसार सेट कर सकते हैं, जो कि यहां पे सिस्टम में ही दिया रहता है, यानी कि ये वेबसाइट के जरिए ही यहाँ पे एडिट करने के लिए दिया गया है। आप लोगों को कोई भी एडिट करने का ज़रूरत नहीं है, आप लोग डायरेक्टली मोबाइल में फ़ोटो खींच करके यहाँ पर सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर सेट कर लेता हूँ मेरा फ़ोटो को, तो यहाँ पर मैं सेट कर लिया हूँ। सेट करने के बाद देखिए आप लोगों को नीचे में दिखेगा डन का बटन दिख रहा होगा नीचे में राइट साइड में, तो इसी डन पे आप लोगों को टच कर देना है। तो देखिए यहाँ पर मेरा फोटो आ चुका है। फिर देखिए राइट साइड में आप लोगों को दिख रहा होगा अपलोड, तो इसी पे आप लोगों को टच करके अपलोड कर लेना है।
यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को फ़ोटो को अपलोड कर लेना है, उसके बाद सिग्नेचर कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मेरा जो फ़ोटो है वो अपलोड सक्सेसफुली हो चुका है, तो इसको मैं ओके कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं ओके कर दिया हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे दिखा रहा है व्यू में कि अपलोडेड डॉक्यूमेंट, ठीक है। उसी तरह आप लोगों को यहाँ पे चूज फाइल पे टच करके यहाँ पे सिग्नेचर सेलेक्ट करना होगा, जो कि चलिए मैं यहाँ पर चूज फाइल पे टच कर दिया हूँ। उसके बाद फाइल में जाता हूँ। फाइल में जाने के बाद मेरा जो भी फाइल में मेरा सिग्नेचर है उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे पिक्सल जो मांगा गया है उसके अनुसार यहाँ पर मैं सेट कर लेता हूँ अपना जो सिग्नेचर है उसको। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे मैं यहाँ पर सेट कर पा रहा हूँ। तो आप लोग भी इसी तरह से अपने मोबाइल फ़ोन में सेट कर पाएंगे। उसके बाद देखिए नीचे में आप लोगों को डन लिखा हुआ दिख रहा होगा, तो इसी डन पे आप लोगों को टच करना है, जिससे कि मैं यहाँ पर कर दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे अपलोड लिखा हुआ आ रहा है, इसी में आप लोगों को टच करना है। तो यहाँ पर मैं टच कर दिया हूँ। उसके बाद देखिए मेरा जो सिग्नेचर है वो यहाँ अपलोड हो चुका है, यानी कि अपलोड सक्सेसफुली लिखा हुआ आ रहा है। इसको मैं ओके कर देता हूँ। उसके बाद देखिए राइट साइड में आ गया ये अपलोडेड डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो इसी तरह आप लोगों को अपलोड कर लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर नीचे में लिखा गया है इंटर सिक्योरिटी पिन, जो कि यहाँ पे नीचे में दिया गया है, उसको यहाँ पे लिख लेना है, जो कि आप लोगों को हर स्टेप में देखने को मिल रहा होगा, ये सिक्योरिटी पिन लिखने के लिए मिल रहा है। तो आप लोग भी इस तरह हर स्टेप में डालिएगा, लिखिएगा और सबमिट कीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर इसको लिख लिया हूँ। लिखने के बाद देखिए यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर फिर से वार्निंग दिया जा रहा है कि do you wish to submit documents from finally, form finally. तो यहाँ पर आप लोगों को यस कर देना है। अगला पेज कुछ इस तरह का खुल कर आता है, जो कि रिव्यू का पेज है। तो यहाँ पर आप लोगों को इसको कट कर लेना है। उसके बाद एक बार अपना एप्लीकेशन को चेक कर लेना है कि आपका जो एप्लीकेशन अप्लाई किए हैं वो सही है या नहीं, ठीक है। तो एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चेक करने के बाद देखिए अगर आपका एप्लीकेशन में नेम अगर सही है तो यहाँ पर टिक लगा करके आप लोगों को चेक बॉक्स को सही कर लेना है, यानी कि फिर देखिए यहाँ पर फादर नेम, उसी तरह का mother name, date of birth, gender, उसके बाद कैटेगरी, उसके बाद यहाँ पे पर्सन विथ डिसेबिलिटी अगर आपका जो दिए हैं वो सही है तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे एग्जामिनेशन सिटीज़ और यहाँ पे एजुकेशनल डिटेल, यहाँ पे अप्लाइड फॉर, यहाँ पे सब्जेक्ट अप्लाइड फॉर। फिर देखिए यहाँ पर आप लोगों को नीचे आना है, नीचे में भी एक चेक बॉक्स दिख रहा होगा आप लोगों को, तो I agree कर देना है। करने के बाद देखिए नीचे में लिखा हुआ है फाइनल सबमिट ऑफ एप्लीकेशन। आप लोगों को फाइनल सबमिशन और एप्लीकेशन में टच करना है, तो चलिए यहाँ पर मैं टच कर देता हूँ। फिर देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि are you sure you want to submit the application form, तो यहाँ पर यस कर लेना है आप लोगों को। यस कीजिएगा तो आप लोगों के सामने अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो दो स्टेप था वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे दोनों में यहाँ पे कंप्लीट दिखा रहा है, एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म एक एप्लीकेशन फॉर्म। तो यहाँ पर दोनों कंप्लीटेड हो चुका है। फिर जो लास्ट स्टेप बचा है वो फी पेमेंट करने का बचा है, जो कि इनकम्प्लीट है।
तो यहाँ पर देखिए ईमेल आईडी वेरीफाई करने के लिए बोला जा रहा है। तो पेमेंट करने से पहले जो कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे मेरा फी पेमेंट कितना लग रहा है, दो सौ पचहत्तर रुपये। तो इस पेमेंट को करने से पहले ईमेल आईडी वेरीफाई करना होगा। और यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप लोग मोबाइल नंबर वेरीफाइड दिखा रहा है। तो यहाँ पर चलिए ईमेल आईडी वेरीफाई करते हैं। तो इसी में टच कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं टच कर दिया हूँ। टच करने के बाद देखिए अगला पेज कुछ इस तरह का आता है। फिर देखिए यहाँ पर सिक्योरिटी पिन डालने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पर सिक्योरिटी पिन दिया गया है, उसको यहाँ पे डाल लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर फटाफट डाल लेता हूँ सेवन नाइन फोर। तो यहाँ पर लिख देता हूँ सेवन नाइन फोर। उसके बाद क्या लिखा गया है, फी, फिर देखिए फिर से नाइन, फिर पी लिखा गया है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप लोग seven nine four P nine P. तो मैं डाल दिया हूँ। डालने के बाद देखिए यहाँ पर सबमिट लिखा गया है, तो इसी पे आप लोगों को टच करना है। तो यहाँ पर मैं टच कर दिया हूँ। फिर देखिए security pin match, please check OTP sent on your email ID. तो मेरे ईमेल आईडी में मैं जो ईमेल आईडी दिया हूँ उसमें एक ओटीपी भेजा गया है, जिस ओटीपी को यहाँ पर लिख देना है और वेरीफाई कर देना है। देख पा रहे होंगे आप लोग मेरा ईमेल आईडी वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ आ गया कि your email ID is verified successfully. तो फिर देखिए ऊपर में लिखा गया है कि click here to go home, तो इसी में आप लोगों को टच करना है। तो यहाँ पर मैं टच कर दिया हूँ। टच करने के बाद देखिए मैं इस पेज पे आ गया। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे एग्जामिनेशन फी पेमेंट करने के लिए दिखा रहा है। और अगर आप लोग को अभी भी डाउट लग रहा है कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कोई भी गलती है तो आप लोग सुधार सकते हैं, एक बार चेक कर सकते हैं अपना एप्लीकेशन फ़ी, ठीक है, और सुधार सकते हैं। अगर आपका जो एप्लीकेशन फ़ी सारा चीज़ सही है तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे पे एग्जामिनेशन फ़ी, इसी में आप लोगों को टच करना है। तो चलिए मैं इसी में टच कर देता हूँ। टच करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा, जो कि आप लोग का भी इसी तरह का आएगा। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, यहाँ पे ऑनलाइन मोड आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा गया है प्रोसीड फॉर पेमेंट, तो इसी में आप लोगों को टच करना है। टच करने के बाद देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि are you sure you want to go for fee payment, तो यहाँ पर ओके कर लेना है आप लोगों को। ओके करने के बाद देखिए अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा। तो यहाँ पर एग्जामिनेशन फी कलेक्शन दिया गया है कि किस तरह से आप लोगों को पेमेंट करना होता है। तो देख पा रहे होंगे आप लोग यहाँ पे बहुत सारा दिया गया है चार प्रकार का। तो देखिए यहाँ पे S B I, A M O P S जो कि डेबिट कार्ड या फिर credit card, U P I, net banking of any bank का दिया गया है। फिर नीचे में जो दिया गया है केनरा बैंक स्पेशल दिया गया है पेमेंट गेटवे, जिसमें कि debit card, credit card, UPI, net banking of any bank. ऊपर वाला एस बी आई का है, नीचे वाला केनरा का। फिर देखिए I C S I C I C I bank payment gateway जो कि debit card, credit card, UPI, net banking of any bank, कोई भी बैंक का कर सकते हैं। फिर F D F C bank payment gateway, debit card, credit card, UPI, net banking of any bank. तो आप जिस भी गेटवे से आप लोग पेमेंट करना चाहते हैं उस गेटवे से आप लोग पेमेंट कर सकते हैं, S B I, Canara, I C S C I या फिर एच डी एफ सी। तो मैं यहाँ पर आई सी आई सी आई का गेटवे से पेमेंट करना चाहूँगा। तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद प्रोसीड फॉर पेमेंट पे टच कर लेना है। टच करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा। देखिए तो आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का आएगा। तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन दिखा रहा है मेरे को, एक क्रेडिट कार्ड एक डेबिट कार्ड का ऑप्शन। तो यहाँ पर मैं पेमेंट करने वाला हूँ डेबिट कार्ड से, तो मैं डेबिट कार्ड पे सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद देखिए सिलेक्ट डेबिट कार्ड ऑप्शन दिया गया है, सिलेक्ट दिख रहा होगा आप लोगों को, इसी में आप लोगों को टच करना है, जो कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर जो मेरा कार्ड है वो है मेरा रुपे कार्ड, तो मैं यहाँ पे रुपे कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आपका जिस भी कार्ड होगा, मास्टर कार्ड, वीज़ा कार्ड, जो भी कार्ड, रुपे कार्ड, तो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद देखिएगा पे नाउ लिखा हुआ नीचे दिख रहा होगा, तो चलिए मैं यहाँ पे पे नाउ पे टच कर देता हूँ। उसके बाद कुछ लोडिंग होता है और यहाँ पे आपका जितना भी अमाउंट यहाँ पे कटने वाला है उसका डिटेल शो करता है, जैसे कि यहाँ पे मेरा दो सौ पचहत्तर रुपया कट रहा है। यहाँ पे कन्वेंशन फ़ी यहाँ पे कोई भी नहीं लिया जा रहा है, कोई भी टैक्स नहीं लिया जा रहा है। यहाँ पे टोटल फी मेरा उतना ही लगने वाला है, तो इसको मैं कंफर्म कर देता हूँ। ठीक है, कंफर्म करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का आता है। तो यहाँ पर आपका मर्चेंट नेम देखने को मिलता है, जो कि N T A U G C NET देखने को मिलता है, अमाउंट कितना लग रहा है वो देखने को मिलता है। और नीचे आपको क्या डालना है, आपके कार्ड नंबर, आपका डेबिट कार्ड का कार्ड नंबर यहाँ पे डालना है। और यहाँ पे नेम एज पर कार्ड, तो कार्ड पे आपका नाम क्या है, ठीक है, यानी कि जिसका भी कार्ड, अगर आप अपना कार्ड से पेमेंट नहीं करते हैं किसी और आपका पेरेंट्स या फिर आपके दोस्त फ्रेंड, तो उसी का नाम यहाँ लिखना है, यानी कि जिसका कार्ड है उसका नाम यहाँ पर लिखना है। फिर देखिए देखिए यहाँ पे एक्सपायरी डेट जो कि कार्ड में दिया रहता है फ्रंट साइड में ही, मंथ एंड ईयर उसी को लिखना होता है। और सीवीवी नंबर जो कि कार्ड के पीछे होता है थ्री डिजिट का, उसको यहाँ पे उतार देना है। उतारने के बाद देखिए पे नाउ दिख रहा होगा आप लोगों को, इसी को टच करके आप लोग को पे नाउ कर देना है। पे नाउ पे टच करने के बाद देखिए अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आता है, जो कि यहाँ पे आपको आपके बैंक के द्वारा एक ओटीपी भेजा जाता है आपके मोबाइल नंबर, रजिस्टर्ड बैंक के मोबाइल नंबर पे। तो वहाँ पर देखिए एक ओटीपी आएगा जो कि मेरा आ चुका है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ दो ट्रिपल सेवन डबल सिक्स। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ two triple seven double six, जो कि मेरा बैंक के द्वारा भेजा गया ओटीपी है। उसके बाद मैं इसको सबमिट कर देता हूँ। तो चलिए यहाँ पर मैं सबमिट कर दिया हूँ। सबमिट करने के बाद देखिए कुछ इस तरह का पेज यहाँ पे लोडिंग होता है। उसके बाद देखिए किस तरह का आता है। तो देखिए यहाँ पर मेरा तीनों जो स्टेप था वो कंप्लीट हो चुका है। रजिस्ट्रेशन फॉर्म वाला भी स्टेप यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और देखिए यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिटेड का यहाँ पे मेरा मोबाइल पे मैसेज आ रहा है, तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी कंप्लीट, एप्लीकेशन फॉर्म भी कंप्लीट और फी पेमेंट भी कंप्लीट हो चुका है। फिर देखिए आप लोगों को नीचे में दिख रहा होगा डाउनलोड कंफर्मेशन पेज, तो इसी में आप लोगों को टच करना है। टच करने के बाद देखिए अगला पेज जो खुल करके आता है कंफर्मेशन पेज, जो कि कुछ इस तरह का दिखता है। तो ये पेज आप लोग देख लीजिएगा, आपके मोबाइल फ़ोन में भी कुछ इस तरह का खुल के आएगा। और इसको अगर आप लोग प्रिंट करना चाहते हैं तो देखिए ऊपर में लिखा गया है डाउनलोड कंफर्मेशन पेज, तो उसी में आप लोगों को टच करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं टच कर दिया हूँ और यहाँ पर मेरा कंफर्मेशन पेज डाउनलोड हो रहा है और यहाँ पर कुछ मैसेज आया है जो कि डाउनलोड डन सक्सेसफुली, इसको ओके कर देता हूँ। तो इस तरह से आप लोग भी UGC NET दिसंबर 2021 और जून 2022 का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। आप लोग को मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाया कि किस तरह से अप्लाई किया जाता है। अगर आप लोग को फॉर्म अप्लाई करने में कुछ भी परेशानी आती है, कुछ भी दिक्कत आती है, तो आप लोग कमेंट करके या फिर मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया सोशल मीडिया लिंक के जरिए भी आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं और मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आप लोग का ज़रूर हेल्प करूंगा। तो अगर आप लोग को इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला, कुछ भी हेल्प मिला, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह का इस चैनल पे वीडियो पाते रहिए कि किस तरह से फॉर्म अप्लाई करना है, क्या क्या जॉब आ रहा है, सारा जानकारी मैं इस वीडियो में देता रहता हूँ। जो लोग भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा करके रखें। और आप लोग को भी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।